नमस्कार मैं हूँ बिनापाटक एवी निउस में आपका स्वागत है आएजे देखते हैं आज की प्रमकवर इनार्सी और राश्टी जनसंख्या रेजिश्टर को अपडेट करने के निर्णे को लेकर समाज के बर्ग में भय और भ्रमका भूत खड़ा किया जा रहा है जूट के जाड से सच के पहाड को छिपाने की कोशिस की जा रही है और इसलिए आज भारत वर्ष में हर संपरदाय के लोग रहते हैं हिंदू भी रहते हैं मुस्लिम भी रहते हैं सिख्य भी रहते हैं इसाई भी रहते हैं जैन भी रहते हैं बौद भी रखते हैं पार्थी भी रहते हैं और सब को भारती समिधान के अनुचेद 14 से 35 तक जो मौलिक अधिकार प्रदप्त किये गए हैं वो सभी को विशेषा दिकार उन मौलिक दिकारियों के प्रति सभी का है चाहे योजला योजला हो चाहे सभग योजला हो चाहे आईशमान योजला हो चाहे सवच भारत मितन हो और चाहे आवास प्रजान मंतरी आवास मुख मंतरी आवास योजलाई हो और चाहें किसान सम्मान निदी का लाव लोग को मिल रहा हो इसमें हमारे यहां भारत बर्त में किसी परकार का कोई बर्गी करन नहीं होता है चाहे हिंदू हो चाहे मुसल्मान हो चाहे सिख हो चाहे हिसाई हो चाहे जैन हो चाहे बौध हो सबी को इन योजनाओं का पूरा-पूरा पास्थता की आजार के लाउट मिल रहा है कुछी प्रकार कोई अंतर, कोई कुछी प्रकार का इन लोग के भीज बीच में भीज नहीं है पाकिस्तान, पूरी पाकिस्तान और प्च्छी पाकिस्तान चुँकि वो धर्म सापेच्छ देश हैं पाकिस्तान में लगवा 12 परसत अन्य संपरदाय के लोग रहते थे हिंदू, सीथ, किसाई, जैन और इसी तरीके से जो बंगला देश है जो बना है जिसको पूरी पाकिस्तान था इसमें लगवा 22 परसत लोग अन्य संपरदाय के लोग रहते हैं लेकिन बहाँ पर धर्म सापेच्छ देश होने के कारण इन लोगों के साथ अच्ताचार हुआ, दबन हुआ, सोसन हुआ इसलिए वो भागबाग करके सब भारत मर्स में आ गए पाकिस्तान में लगवा केवल 12 से 2 परसत लोग से चले गए और बंगला देश में 22 से केवल 8 परसत लोग बार रहे गए और इस परकार से सागनार्थी के रूप में हमारे इस देश में वो लोग रहते हैं बरसे 2000 नेबरसे 1955 में नागरिक्ता अधनियम बनाया गया इस नागरिक्ता अधिनियम बच्छे हमारे भारत के सम्धान के अनुचेद पांच से लगाकर के ग्यारा में भी नागरिक्ता सम्मंदी ब्यवस्ता दी गई है और अनुशे 11 में सरकार को कानून बनाने की ब्यवक्ता बनाने का पूरा पूरा अधिकार भी प्रदर्थ है जिस करम में ये 1955 में नाजिता कानून बनाया गया लेकिन ये कानून आगे चलके एक बार इसमें 1926 में संसोधन हुआ और इस बार ये आवसकता पड़ गई कि जो सरनार्थी लोग रहते हैं बंगला देश के आए हुए, अफगानिस्तान से आए हुए, पाकिस्तान से आए हुए उनको भी नागरिकता प्रदान की जाए, उनको भी मौलिक अधिकार प्रता प्राप्त हो जाए इस क्रम में ये नांगरिक्ता संसोधन अधिन बिल लोग सबा में दस तारीक को लाया गया दस दिसम्बर को और गैरा तारीक को इसमें राजशबा भी पारित हो गया और बारा दिसम्मर को राश्पत की सुख्यत मिलने के वाद ये कानून बन कर किया गया इसकी धारा पांच में पहले ये ब्यवस्था थी कि जो सरानाथी के रूप में इस देश में रहते हैं उसे ग्यारा बर्स बितीत हो गया है उसको यहां की नागरिक्ता प्राप्त हो जाएगी लेकिन अब उसमें परिवत्तन करके ग्यारा के वज़ाए पांच बर्स कर दिया गया और साथ इसाथ उसमें ये किलाज और भी जोल दिया गया कि जो भी 31 दिसम्मर 2014 से पहले पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बंगला देश से लोग आए हैं और वस्रालार्ती के रूप में यहां रह रहे हैं चाहे वो सिख हों, चाहे वो जैन हों, चाहे वो हिंदू हों चाहे वो पार्सी हों, चाहे बोध हों, चाहे इसाई हों सब को नागरता प्रदान हो जाएगी और सब को भारत के समिधान के अनुक्षे 14 से 35 तक के जो विशेसा दिकार जो मौली का दिकार काव लेख किया गया है वो सारे अधिकार उनको विशेसा दिकार प्राप्त हो जाएगा जो सरारती समय हमारे देश में रह रहे हैं वो सिख इसाई हिंदू पार्सी जैन बहुत बिन बिन समपरदाय के लोग हैं इसके साथी साथ एक एन आर्सी और एक एन आर्पी दो बिवसाएं और सुनिशित की गएंगे एन आर्सी का मतलब हो गया है कि नागरिकता राष्टी नागरिकता रेजिस्टर और एन आर्पी का मतलब हो गया है राष्टी जनगरिकता रेजिस्टर तो मुस्लिम भाईयों को इस बात का संदे पैदा हो गया है कि इन दोनों बिवसाओं के लागू होने से नागरिकता रेजिस्टर में हमारा नाम पंजिकत नहीं होगा लेकिन ये संदे करना ब्यर्थ है उन सब का जिनको इस देश में नागरिकता प्राप्त है ऐसे सारे मुस्लिम भाईयों को भी उसमें पंजिकरन होगा और वो भास परस के नागरिक मानी चाहेंगे इसी प्रकार से अब 2021 में जनगरना होने जा रही है इस जनगरना में भी मुस्लिम भाईयों को संदे है कि हमारे जनगरना से हमको बंचित कर दिया जाएगा ऐसा नहीं होगा मुस्लिम भाईयों की भी जनगरना होगी और उनको किसी प्रकार से नागरिकता से बंचित करने का या उनको इस देश में सुभधाय प्रदत कराने में मौलिक अधिकार प्राप्त होने में किसी प्रकार से कोई बंचित नहीं होगा सब को पूरा पूरा अधिकार धोज जितना हिंदुों को अधिकार होगा उतना मुस्लिमों को भी इस देश में अधिकार होगा कोई भी बरसा ऐसी नहीं है ना नागिता संसुदन विधियक में इनको बंचित किया गया है ना इनके नागिता समाप करने की कोई बात की गई है और ना एनर्सी में या एनर्पी में भी इस तरीके की कोई बरसा नहीं है पूरी तरीके से अब मुसलिम संतुष्ट है पूरे देश में जो राजनेतिक रोटियां सेखने वालों ने अराजक्ता का महौल पैदा कर दिया था वो पूरा का पूरा अब सांत हो गया है हमें किसी की नागरिक्ता छीन नहीं रहे हैं एक कानून नागरिक्ता देने के लिए है ना की नागरिक्ता लेने के लिए है